सो हेलो फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम हमारे topic lakes, wetlands and coastlands, ये जो 3.4 है Vision IAS का environment, environment classroom study material है ना, तो ये मई 20 से जनवरी 21 तक का है। इसमें हम lakes, wetlands and coastlands, ये 3.4 वाला topic, Ramsar sites, Sukhna lake declared as wetlands, mangrove ecosystem, ecosystem क्या होते हैं मैंग्रोव के, है ना, पीट लैंड्स, हाँ, और ये मेरीन प्रोटेक्टेड एरियाज और ब्लू फ्लैग, इन चार पांच टॉपिक्स को, छः टॉपिक्स को ख़त्म करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लेक्स, वेटलैंड्स एंड कोस्टलैंड्स, ठीक है, तो इस टॉपिक को हम शुरू करते हैं। Ramsar Sites, ये सभी आप जानते हैं। In 2020 five wetlands in India were added to the list of recognised sites under Ramsar Convention. About Ramsar Convention है, इसके बाद देख लेते तो ये 1971 में जो था ये आया था convention. It is an intergovernmental intergovernmental international treaty, ठीक है, ये एक ये अंतर्राष्ट्रीय संधि है, साइंड इन रामसर ईरान। तो ये कहाँ पे क्षेत्र है? ये ईरान में है। To preserve ecological characters of selected wetlands across the globe. It is a party to the convention, ठीक है, ये कन्वेंशन की पार्टी है, मतलब ये इसमें सभी इंटरनेशनल कंट्रीज आते हैं, कंट्रीज आती हैं और इस पर इसको अकॉर्ड को अपनाते हैं। It aims to develop a global network of wetlands, जो आर्द्र भूमियाँ हैं, for conservation of biological diversity and for sustaining human life. The wetlands declared as Ramsar sites are protected under strict guidelines of convention. जो कन्वेंशन की गाइडलाइंस हैं उनके अनुसार उसको प्रोटेक्टेड किया जाता है, संरक्षित किया जाता है। The Ramsar sites are included in list of list of wetland international importance. The inclusion of wetland in the list embodies the environmental commitment to take st- necessary steps ensure that its ecological character is maintained. ठीक है, इसके इकोलॉजिकल कैरेक्टर को मेंटेन करने के लिए गवर्नमेंट का कमिटमेंट लिया जाता है। Largest Ramsar sites area area by in India, तो एरिया के हिसाब से सबसे बड़ी रामसर साइट्स कौन सी है? Sundarban wetland in West Bengal. तो वेस्ट बंगाल की जो है वो रामसर साइट सबसे बड़ी है, ठीक है, Sundarban wetland in West Bengal area wise. Largest Ramsar site. Smallest Ramsar sites area wise कौन सी है? रेणुका वेटलैंड इन हिमाचल प्रदेश। तो रेणुका वेटलैंड मैचिंग में आ जाए, कहाँ पे है? ये हिमाचल प्रदेश में है। तो इस मैप में आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर रामसर साइट्स कौन कौन सी हैं, है ना। तो इसके बाद इस सबसे पहले तो सुंदरवन ही हम देख लेते हैं। तो ये ये देखिए यहाँ पे सुंदरवन लिखा हुआ है, सुंदरवन वेटलैंड 27। तो यहाँ का जो क्षेत्र है ये पूरा सुंदरवन वेटलैंड है, आर्द्र भूमि है, यहीं पे टाइगर रिजर्व भी है और ये हमारा रिजर्व्ड है।
एरिया। उसके बाद अपर गंगा रिवर को हम देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है तो ये 25 है, ये यहाँ पे बिजनौर और मुरादाबाद के आसपास कहीं पे क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। उसके बाद इम्पोर्टेंट हम देखेंगे सोमुरी, सोमुरेरी ये आठवां नंबर है, ये यहाँ पे इसके अक्साई चीन के नीचे है और हिमाचल प्रदेश की बॉर्डर पर है। फिर उसके बाद वुलर लेक देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है तो सेवन, ये जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में आएगी। उसके बाद पोंग डैम लेक देख लेते हैं, फोर्थ पॉइंट पे है, तो ये फोर्थ पॉइंट पे कहाँ पे है, ये हिमाचल प्रदेश में है पोंग डैम लेक और पंजाब के बॉर्डर पे है। उसके बाद सस्टम कोटा लेक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चंस में आ चुकी है, तो ये बारहवीं, इसको हम फाइंड करते हैं तो ये कहाँ पे मिलेगी हमें, ये देखिए नीचे है, ये केरला में है। सिस्टम कोटा कहाँ है, केरला में है, बिल्कुल बॉर्डर पे है, मतलब कि ये कोस्टल एरिया है, ठीक है। उसके बाद सुरिनसर मानसर लेक देखते हैं, तो मानसर के नाम से आप समझ गए होंगे। दसवां अगर हम फाइंड करें तो ये जम्मू कश्मीर में मिलेगी, सुरिनसर मानसर लेक जम्मू कश्मीर में। ये हमारा पाकिस्तान का बॉर्डर एलओसी लगेगा। और फिर भोज वेटलैंड देखते हैं तो ये चौदहवां आ जाएगा आपका भोज, राजा भोज मध्य प्रदेश के थे, बिल्कुल सेंटर में हो जाएगा। लोकटक लेक, लोकटक के नाम से आप जान गए होंगे, तो ये हो गया हमारा मणिपुर। उसके बाद चिलिका लेक देखें सोलह, तो ये बहुत ही फेमस है, उड़ीसा की है, लार्जेस्ट सॉल्ट लैगून है ये। और उसके बाद भीतर कर्णिका मैंग्रोव देखें सत्रहवां, तो ये भी उड़ीसा में ही है, यहाँ पे कछुओं को रिजर्व किया जाता है, प्रोटेक्शन किया जाता है। फिर हरिके लेक दे दे देख लें तो अठारह है और ये हमारे पंजाब में मिलेगी हरिके। और थर्टीन और नाइनटीन भी मिलेगी, तो थर्टी देख लेते हैं पंजाब में कौन सी है, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व है, और नाइनटीन मतलब कि कंजली, तो कंजली और हरिके और ब्यास, ठीक है ना, ये तीन है। देखिए कंजली, हरिके, कंजली, हरिके और ब्यास, ये पंजाब में हो गई हैं। अच्छा, हम मेन अपने उत्तर प्रदेश की देख लेते हैं, तो 25 में आ गई हमारी अपर गंगा लेक है, उत्तर प्रदेश के हिसाब से देख लें तो इसे ऑरेंज से करेंगे हम टिक, अपर गंगा लेक। और फिर 40 पे आ जाती है हमारी झांसी के आसपास, कहते हैं ये राजस्थान के बॉर्डर पे मथुरा के आसपास, तो ये चालीसवीं हमारी है सुर सरोवर लेक, सुर सरोवर लेक है।
और उसके बाद आ जाती है चौंतीसवीं, ये है सम, समन बर्ड सेंचुरी, ये भी रामसर साइट्स में आ रहा है। सैंतीसवीं हमारी आ जाएगी सरसई नावर झील। उसके बाद छत्तीसवीं आ जाएगी, छत्तीसवीं देखें हम तो आएगी Sandi B S, Sandi bird sanctuary, ये हरदोई क्षेत्र में आती है, हरदोई ज़िले में। उसके बाद सैंतीसवीं आएगी सरसई नावर, बत्तीसवीं जो है ये नवाबगंज बर्ड सेंचुरी हो गई। और फिर पैंतीसवीं आ गई हमारी समसपुर बर्ड सेंचुरी। तो बर्ड सेंचुरी ही रामसर साइट्स हैं उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर। और तैंतीसवीं हमारी है पार्वती आगरा। तो ये लाइन से बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस है ना, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, ठीक है। और अड़तीस जो है वो हिमाचल और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पे है। तो अड़तीसवीं हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पे कौन सी है इसको देख लेते हैं। तो ये है असन आसन कंजर्वेशन रिजर्व, तो ये हिमाचल प्रदेश में ही मानी जाएगी और आसन कंजर्वेशन रिजर्व है ये। तो इस तरीके से हमारे पास ये सभी उत्तर प्रदेश के मुख्य रामसर साइट्स आ गई, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन UPSC में, ये क्वेश्चन देखिए UPSC में आया हुआ था कि क्राइटेरिया क्या-क्या है किसी भी स्पेस को वेटलैंड कहने के लिए। तो वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस है ना, contains a representative, rare and unique example of natural and near natural wetland type found within the appropriate biogeographic region. ठीक है, नेचुरल हो या नियर नेचुरल वेटलैंड हो, यानी कृत्रिम रूप से बनाया गया तालाब ना हो, रिप्रेजेंटेटिव, रेयर और यूनिक हो, वहाँ का प्रतिनिधित्व करता हो उस क्षेत्र का, और रेयर हो, बहुत कम मिल रहा हो, यूनिक हो, अद्भुत हो। Support vulnerable, endangered and critically endangered species, इन सभी स्पीसीज को सपोर्ट कर रहा हो। Threatened ecological communities, ecological communities को थ्रेटेंड कर रहा हो। Supports population of plant animal species important for maintaining biological diversity of a particular biogeographic region. ठीक है, इन सभी क्षेत्रों के लिए ये सारे पॉइंट्स जो रहेंगे, क्राइटेरिया रहेंगे किसी भी वेटलैंड को आइडेंटिफाई करने के लिए। Support plant and animal species of critical stage in their life cycle और प्रोवाइड रिफ्यूज ड्यूरिंग एडवर्स कंडीशन, है ना। कोई रिफ्यूजी एनिमल आ जाता है, जैसे कि हमारे अपर गंगा में कई सारे जो बर्ड्स हैं वो यूरोप से आ जाते हैं, साइबेरिया पे साइबेरियन पक्षी आते हैं, तो ये रिफ्यूजी हैं, तो उस क्षेत्र को जो है वेटलैंड्स बनाया जा सकता है। रेगुलर सपोर्ट्स बीस हज़ार मोर वाटर बर्ड्स, है ना।
तो ये वाटर बर्ड्स होने चाहिए, बीस हज़ार से ज़्यादा वहाँ पे वाटर बर्ड्स होने चाहिए। और supports one percent of individual in a population of one species और sub species of water birds. Supports a significant proportion of indigenous fish subspecies. Species or families, life history stages, species interactions, population and they, that are representative of wetland benefits, thereby countries to global biological diversity. मतलब एक तरीके से तो कहें कि ग्लोबल बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को बचाने के लिए अगर कोई इंडिजीनियस स्पीसीज़ है हमारी, है ना, कोई फैमिली है जो ख़त्म हो रही है, तो उस तरीके को सपोर्ट करने के लिए वहाँ पे काम किया जा सकता है। Important resources of food for fishes, spawning ground, nursery, migration path और फिश स्टॉक हो, ये सब चीज़ें हों तो उसको वेटलैंड। अब जो 2020 में नई साइट्स आई हैं उनके हम लोकेशन देख लेते हैं। तो इसको रिकॉग्नाइज किया गया है आसन कंजर्वेशन रिजर्व ACR। ये देखिए उत्तराखंड के, उत्तराखंड के बॉर्डर पे मिलेगा आपको, उत्तराखंड के बॉर्डर पे और हिमाचल प्रदेश के बॉर्डर पे आसन कंजर्वेशन रिजर्व। तो ये उत्तराखंड में है, हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ये उत्तराखंड में है। ACR is located on the banks of Yamuna near river near Dehradun district in Garhwal region. तो गढ़वाल रीजन में उत्तराखंड में देहरादून डिस्ट्रिक्ट में है। Species inhabiting the sites white rumped vulture, तो ये वल्चर गिद्ध पाए जाते हैं, रेडी शेल्डक पाया जाता है, रेड हैंडेड वल्चर पाया जाता है, बेयर पोचार्ड और क्रिस्टेड पोचार्ड और पेटिहर महसीर, ये सभी जो स्पीसीज हैं यहाँ पे पाए जाते हैं। अगला कौन सा है? काबरताल वेटलैंड है। ये कहाँ पे है? ये बिहार में इसका रिकॉग्नाइज किया गया है काबरताल को बिहार में। देखो इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि इसमें बी है काबरताल है और बिहार, तो इस तरीके से कुछ याद कर सकते हैं। नोन एज कांवर झील, इसे क्या कहेंगे? इसे कांवर झील भी कहते हैं लोग। और ये 2620 हेक्टेयर में इंडो गंगेटिक प्लेन्स में है, ये नॉर्दर्न बिहार स्टेट में है और इंडो गंगेटिक प्लेन है, मतलब हमारी भारतीय गंगा का जो तल है, जो प्लेन है, है ना, उसमें इसको रिकॉग्नाइज किया गया है। सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है ये, मतलब कि सेंट्रल एशिया के पक्षी जो हैं यहाँ से उड़ के अपना विचरण करते हैं। Five critically endangered species inhabit the site. कौन कौन सी फाइव क्रिटिकल स्पीसीज हैं? थ्री वल्चर्स हैं, the red head headed vulture, white rumped vulture and Indian vulture. Two water birds हैं, कौन कौन सी हैं? The social sociable lapwing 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 and bear pochard. तो ये दो वाटर बर्ड्स हैं और तीन वल्चर हैं। Major threat threats to the site क्या है? Water management activities such as drainage, water abstraction, damming and canalisation. तो इसमें थ्रेट क्या है यहाँ पे कि बहुत सारी ड्रेनेज, मतलब जो गंदा सीवर का पानी है वहाँ पे छोड़ा जाता है। वाटर एब्स्ट्रैक्शन, वाटर का जो है एब्स्ट्रैक्ट है कम हो रहा है, या डैमिंग बन रही, डैमिंग हो रही है, हम्म, लोग अपने आसपास में मकान बना ले रहे हैं या कोई प्रोजेक्ट चल रहे हैं, और कैनलाइजेशन हो रहा है, वहाँ से पानी निकाल लिया जा रहा है कैनलो कैनाल्स के थ्रू। अगली कौन सी साइट्स है हमारी? ये है लोनार लेक, और लोनार लेक जो है आपकी महाराष्ट्र में रिकॉग्नाइज की गई है। ये डेक्कन प्लेट्यू में। तो ये लोनार लेक जो है ये लो, कहाँ पे लोकेटेड है? डेक्कन प्लेट्यू में, आपका दक्षिण का पठार जो है उसमें लोकेटेड है, ठीक है। और इसमें पॉइंट्स क्या देख सकते हैं? क्रेटर वॉल्स हैं, हाई इन सैलिटी जो लेक है वो सैलिटी हाई इन सैलिटी है, एल्कलाइनिटी मतलब कि क्षारीयता ज़्यादा है, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पे पाए जाते हैं जो कि एनार्बोज हैं, साइनोबैक्टीरिया हैं, है ना। तो ये इसको आप देख सकते हैं। उसके बाद उत्तर प्रदेश की हम महत्वपूर्ण साइट देखेंगे तो ये सुर सरोवर बर्ड सेंचुरी है, और ये कीथम झील के नाम से भी जानी जाती है। ह्यूमन मेड रिजर्वायर है ये, ठीक है, मानव मेड रिजर्वायर है, और ये आगरा सिटी में सिचुएटेड है। यहाँ पे लगभग तीस हज़ार वाटर बर्ड्स जो हैं आसपास में मिलती हैं हर साल, है ना। और ये सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है। अनसस्टेनेबल टूरिज्म और इनवेजिव स्पीसीज और सीवेज, ये सब इसके जो हैं थ्रेट्स हैं। अगला देख लेते हैं जो वो है त्सो कर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स। ये जो है हमारे लद्दाख क्षेत्र में, साउथ लद्दाख में है ना, ये सिचुएटेड है। हाई एल्टीट्यूड पे है ये, पैंतालीस सौ मीटर्स अबव सी लेवल है ये। फ्रेश वाटर स्टार्स पॉक सो, है ना, ये दो लेक्स इसमें आती हैं, फ्रेश वाटर स्टार्स सपुक सो और हाइपरसलाइन सोकर। ये किसको रेफर करता है? सोकर मतलब क्या है? वाइट साल्ट इफ्लोरेसेंस, मतलब एक चमक होती है सफ़ेद नमक की, ऐसा करके कुछ कह सकते हैं। और क्या है? सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है। ब्लैक नेक्ड क्रेन यहाँ पे पाई जाती है।
बस इतना इंपॉर्टेंट है इसमें। अब इस दूसरे टॉपिक को भी हम इसमें वेटलैंड्स में देख लेते हैं कि Sukhna lake declared as wetland, ठीक है। ये कहाँ पे है? चंडीगढ़ में है। चंडीगढ़ वेटलैंड अथॉरिटी ने इसे इशू किया नोटिफिकेशन इसके बारे में, declaration of Sukhna lake as wetland under wetland conservation and management rule. तो ये, ये अपने हमारे देश के रूल्स के अनुसार इसे डिक्लेयर किया गया है वेटलैंड, और ये Ramsar Sites के अंतर्गत <clears throat> list of wetlands in India is developed based on wetland definition of Ramsar ratified by India, है ना। तो जैसे कि डेफिनेशन Ramsar Sites के थ्रू दी गई है, वैसे ही list of wetlands in India is developed. तो जैसे Ramsar Sites की कन्वेंशन की डेफिनेशन है, उसी हिसाब से इंडिया की भी एक लिस्ट है, तो उसके अनुसार इसको नोटिफाइड किया गया है under provision of environment protection act 1986। 1986 के प्रोविजंस के अंतर्गत wetlands can be notified by centre, state और यूटी एडमिनिस्ट्रेशन। तो ये आ सकता है, तीन टॉपिक्स दिए हों, वेटलैंड किसके बाद किसके द्वारा नोटिफाइड हो सकती है, तो wetlands can be notified by centre, state और एंड यूटी एडमिनिस्ट्रेशन, ये तीनों कर सकते हैं, ठीक है। एक्टिविटीज़ प्रोहिबिटेड इन वेटलैंड्स, अब ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें UPSC चार ऑप्शन दे देगा, इसमें से क्या सही है क्या नहीं सही है आपको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे क्या प्रोहिबिटेड चीज़ें होती हैं, कॉमर्शियल माइनिंग जो है प्रोहिबिटेड होती है, सेटिंग अप ऑफ इंडस्ट्रीज है, establishment of large scale commercial livestock और poultry farm, no permanent construction होना चाहिए within 50 metres, feeding of fish and migratory birds by public, public अपना दाना चारा नहीं डालने लगेगी, सॉलिड वेस्ट डंपिंग यहाँ पे नहीं होगी आसपास, discharge of untreated waste and effluent from industry, इन सब चीज़ों को रोका जाना है। Poaching except angling with due permission, अगर परमिशन मिल जाती है कि ऐसा कुछ खतरनाक जीव है तो उसको पोच कर सकते हैं, वरना और कोई उसको कॉमर्शियली पोचिंग नहीं होगी। Use of plastic carry bags आसपास में बंद कर दिए जाएंगे। तो वहाँ पे उनको संरक्षण प्रदान करने के लिए ये सारी एक्टिविटीज़ जो हैं प्रोहिबिटेड की गई हैं। और सुखना लेक के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, ये क्या है। Sukhna lake is man made lake in Chandigarh, built in 1958। It is situated at foot hills of Shivalik, Shivaliks की फुट हिल्स पे है। Was designated to cut off run of water from the hills, was designed to collect run of water from hills, जो पर्वतों से पहाड़ियों से जो पानी बह के आता है उसको कलेक्ट करने के लिए इस लेक का, लेक को बनाया गया है। The earlier the lake was also declared a living entity और लीगल पर्सन। तो जैसे गंगा नदी को भी एक लीगल एंटिटी और लीगल पर्सन माना गया है, वैसे ही इसको भी एक लीगल एंटिटी और लीगल पर्सन माना गया है, और श्री राम लला को भी लीगल एंटिटी और लीगल पर्सन माना गया है। अब इस अगले टॉपिक में हम मैंग्रोव इकोसिस्टम को देख लेते हैं और इसके क्या महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं उनको देख लेते हैं। Guidelines on mangrove ecosystem restoration for Western Indian Ocean region were release. मतलब ऐसी गाइडलाइंस जो है रिलीज़ की गई हैं, तभी ये न्यूज़ में है क्या कि इकोसिस्टम को हमें रिस्टोर करना है कहाँ पे, वेस्टर्न इंडियन ओशियन। तो ये हमारा भारत देश जो है ऐसे करके, तो ये हमारा पूरा इंडियन ओशियन है, इसके वेस्टर्न इंडियन ओशियन में मतलब मालदीव्स और इधर साइड में यहाँ पर जो है मैंग्रोव के रिस्टोरेशन के लिए लक्षद्वीप वगैरह जगह पर उसके लिए गाइडलाइन सरकार ने जारी की, की है। The guidelines were developed by the member states of Nairobi Convention with support of UNEP Nairobi, Nairobi है ना, इन्होंने गाइडलाइन बनाई है। The Western Indian Ocean Marine Science Association and the Western Indian Ocean Mangrove Network. तो इन सभी लोगों ने नैरोबी कन्वेंशन यूएनईपी नैरोबी जो द्वारा जो गाइडलाइंस बनाई गई हैं उसी गाइडलाइंस को रखा गया है। The Western Indian Ocean Marine Science Association and Western Indian Ocean Mangrove Network, इन दो संस्थाओं ने मिलकर इसको डेवलप किया है। मैंग्रोव के स्टेटस को अगर देख लें तो mangrove covered by point five one five percent of the country's total geographic area. तो मैंग्रोव कितने क्षेत्र में पाए जाते हैं ये भी ऑप्शन में आ जाए ऐसा करके, चार ऑप्शन हो तो याद रखिए point zero point one five percent, ठीक है। अब मैंग्रोव के बारे में हम देख लेते हैं। Mangrove are diverse group of salt tolerant plant. इनमें साल्ट टॉलरेंट प्लांट है मतलब कि नमक के पानी में ये रह सकते हैं, टॉलरेंट हैं, और ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इंटर टाइडल रीजन्स में आते हैं ये, occurring mainly between 24 degree north और 38 डिग्री साउथ। मतलब अगर हम पूरे वर्ल्ड को देखें तो इसके 24 डिग्री नॉर्थ क्षेत्र में यहाँ पे मैंग्रोव ज़्यादातर पाए जाते हैं कोस्टल एरियाज़ में, साल्ट साल्ट क्षेत्र में जहाँ पे साल्ट लगून वगैरह होगी या समुद्र से जुड़ा हुआ तट होगा। They are referred to as a tidal forest, है ना। समुद्र ज्वार आता है ज्वार जाता है, तो इसलिए टाइडल फॉरेस्ट इसे कहते हैं। Belong to the category of tropical wetland rain forest ecosystem.
ठीक है, और क्या क्या पढ़ सकते हैं हम इसमें, types of mangrove formation in India. तो ये डेल्टाइक मैंग्रोव्स हैं, मतलब जैसे नदी आई उसने डेल्टा बनाया तो यहीं पे ही मैंग्रोव बन गए गंगा नदी के आसपास। हम्म, अब insular type in Andaman and Nicobar island, तो अंडमान और निकोबार आइलैंड जो हमारा ऐसे करके है वहाँ पे इंसुलर टाइप भी मिलते हैं कि अंदर की तरफ मैंग्रोव वन पाए जा रहे हैं। इम्पोर्टेंस ऑफ मैंग्रोव क्या है, तो कौन कौन सी इंपॉर्टेंस है इसकी, breeding, feeding, nursery grounds for most of the commercial fishes and cruise, crusta, crustaceans, है ना। तो ये जो कॉमर्शियल फिशेस होती हैं उनका ब्रीडिंग, फीडिंग, नर्सरी ग्राउंड्स होता है। ये protection to the coast line, coast line को बचाता है, हैं साइक्लोन्स और डिजास्टर जो हो जाते हैं उनको, उनकी रक्षा के लिए ये रहते हैं, एक बैरियर टाइप का। सॉइल एरोजन को रोकता है, regulating and supporting nutrient cycle, nutrient cycle को सपोर्ट करता है। Use of, used as wood for fuel, construction and fish traps. Used as traditional medicine मिलती है यहाँ पे, जैसे मलेरिया को ट्रीट करने के लिए, डायरिया और स्नेक बाइट्स को आ, सही करने के लिए ट्रेडिशनल मेडिसिन यहाँ मिलती है। Store more carbon dioxide than most other forest, ठीक है, और सभी फॉरेस्ट से ज़्यादा ये कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर कर सकते हैं। Key drivers for mangrove loss क्या क्या हैं, मैंग्रोव लॉस क्यों हो रहे हैं, तो rice, shrimp and oil palm cultivation, ये सभी कल्टीवेशन जो है इसके, इसको लॉस में पहुंचा रहे हैं। शोर लाइन एरोजन हो रहा है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रहे हैं, यूट्रोफिकेशन, कोस्टल डेवलपमेंट। तो चलते चलते इस इमेज को भी देख लेते हैं हम लोग। वेस्ट लैंड में सबसे, वेस्ट बंगाल में हमारा सबसे ज़्यादा मैंग्रोव पाया जाता है, 42.45%। अंडमान निकोबार में 12.5% है लगभग, 12.39 है। उसके बाद गुजरात में तेईस दशमलव छाछठ परसेंट, twenty three point six six percent है। तो फर्स्ट पे वेस्ट बंगाल है, सेकंड पे हमारा गुजरात है, और थर्ड पे हम कह सकते हैं, थर्ड पे हमारा अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह है। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट याद रख सकते हैं, तीन स्टेट्स को, यूटी को, जिनमें सबसे ज़्यादा वेटलैंड, ओ वेटलैंड मैंग्रोव पाया जाता है। ठीक है, और सबसे बड़ा वेटलैंड हमारा, हमारे पास कौन कौन सा है, वो है सुंदरबन मैंग्रोव्स, और West Bengal is largest mangrove forest in world. World का सबसे बड़ा मैंग्रोव है सुंदरबंस। और world, West Bengal has highest of India's mangrove cover, followed by Gujarat and Andaman Nicobar. ठीक है, यही हमने चीज़ पढ़ी यहाँ पे।
तो इस फिगर को भी देख लेते हैं हम कहाँ कहाँ पर मैंग्रोव सबसे ज़्यादा पाए जा रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा देखिए यहाँ पे हमारे पास सुंदरबन में है, वेस्ट बंगाल क्षेत्र में, फिर इसके बाद सेकंड पे गुजरात में है, फिर थर्ड में हमारे पास अंडमान और निकोबार में है, उसके बाद हमारे पास भीतरकनिका मैंग्रोव है, महानदी है, महानदी यहाँ पे आती है, डेल्टाई क्षेत्र बनाती है उड़ीसा में, भीतरकनिका, महानदी ये सब उड़ीसा में आ गए। फिर गोदावरी कृष्णा में भी वेटलैंड पाए जा रहे हैं आंध्र प्रदेश में। फिर यहाँ पे तमिलनाडु क्षेत्र में पिचावरम और मुथुपट है, ठीक है। फिर कर्नाटक में गोवार, कवार, कनवार है, रत्नागिरी और मुंबई में भी हैं और गल्फ ऑफ खंबात में भी है। तो इस तरीके से इस मैप को आप याद कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे मैंग्रोव पाए जाते हैं। तो सबसे मेन फर्स्ट पे कौन कौन से हैं, हमारा हो गया सुंदरबन फर्स्ट पे सबसे लार्जेस्ट एरिया, उसके बाद गल्फ ऑफ कच्छ गुजरात में, उसके बाद हमारा अंडमान और निकोबार में, ठीक। अब इसका भी हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि नैरोबी कन्वेंशन क्या-क्या है और global initiatives to protect mangrove, global initiative क्या-क्या लिए जा रहे हैं। तो इसके हम कुछ मेन पॉइंट्स देख लेंगे नैरोबी कन्वेंशन के बारे में। पार्ट इसमें क्या-क्या मुख्य हैं चीज़ें देख लेते हैं। सबसे पहले तो partnership with governments, civil society and private sector, partnership होगी, ठीक। एंट्रेंस इनटू फोर्स इन 1996 में आया है ये। नैरोबी कन्वेंशन कब आया? 1996 में। यूएनईपीज रीजनल सीज प्रोग्राम के अंतर्गत आया है। फिर एक्सपर्ट ग्रुप्स इसने स्टेब्लिश किए हैं, टास्क फोर्स बनाई है, हाँ, सच एज मैंग्रोव नेटवर्क बनाया है, कोरल रीफ टास्क फोर्स बनाई है सीआरटीएफ, फिर मरीन टर्टल टास्क फोर्स बनाई है और कुछ फोरम बनाए हैं जहाँ पे लोग अपना रिसर्च को डिस्कस कर सकते हैं। Legal and technical working group बनाए हैं इसने इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए। एक रीजनल लीगल फ्रेमवर्क बनाया है, फोरम बनाया है, ठीक है। ग्लोबल इनिशिएटिव में क्या क्या देख सकते हैं, मैंग्रोव्स को बायोस्फीयर रिजर्व में लाया गया है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में लाया गया है, यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क्स के अंतर्गत लाया गया है, इंटरनेशनल ब्लू कार्बन इनिशिएटिव लाया गया है, ठीक है। ग्लोबल मैंग्रोव वॉच एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लाया गया है जो रिमोट सेंसिंग करेगा डाटा की और monitoring of mangroves and gives universal access to near real time information of where and what changes, क्या क्या बदलाव हो रहे हैं। तो इस तरीके से हमने हमारे ये मैंग्रोव को ख़त्म किया है। इसको आप रिपीट करके देख सकते हैं। धन्यवाद।